कुट्टा और रोटी की कहानी पंचेतंत्र कहानी बहुत समय पहले की बात है एक बार एक कुट्टा था जो खाने की तलाश में रात दिन सड़कों पर घुमता रहता था एक दिन उसे एक बड़ी रसिली रोटी मिली और उसने तुरंत उसे अपने मुँखे बीच में पकड़ लिया और घर की ओड़ ले गया घर के रास्ते में उसने एक नदी पार करनी पड़ी वहां उसने गौर किया कि एक और कुट्टा ठीक उसी की तरफ ही देख रहा था वही जिसके मुँँ में भी एक रोटी थी पे इस कुट्टे के मन में लाला चुट्पन थुई और वह उस रोटी को अपने लिए चाहने लगा लेकिन जैसे ही उसने अपना मुँख खोला जिस रोटी को वह काट रहा था वह नदी में गिर गई और डुग गई ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि वह दूसरा कुट्टा और कोई नहीं बलकि उसकी ही परचाई थी जो की उसे पानी में दीख रहे थी अब जबकि उसके मुँख की रोटी गिर चुकी थी पानी में इसलिए उस रात वह भूखा ही रहा और अपने घर चला गया So I hope कि आपको ये कानी पसंद आई हो अगर आपको ये कानी पसंद आई है तो प्लिस मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा और मेरी चैनल को सपोर्ट करना बिलकुल भी मत भूलेगा तो मिलते अगले वीडियो में तब तक के लिए गुडबाई जैसे कृष्णा